प्रिय भक्तों, जय श्री राम। आज हम गीताप्रेस गोरखपुर से प्रकाशित कल्याण से पढ़ो, समझो और करो से एक सच्ची घटना सुनाने जा रहे हैं। आज एक कथा का शीर्षक है प्रार्थना की शक्ति। भक्तों, इन वीडियो को जो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोगों को भगवान की कृपा पर विश्वास हो। प्रार्थना में असीम शक्ति है। प्रार्थना असंभव को भी संभव बना देती है। ऐसे ही मेरे जीवन में घटित एक असंभव सी बात प्रार्थना से संभव हो सकी, जो इस प्रकार है। जो भैया लिख के भेज रहे हैं वो कह रहे हैं कि मेरी अवस्था सोलह वर्ष है। मैंने पिछले वर्ष कक्षा दस की परीक्षा उत्तीर्ण की है। अठारह नवंबर सन 2005 को मैंने अलमारी से दसवीं कक्षा की मार्कशीट तथा सनद निकालकर अपने बैग में रख ली और बैग लेकर मैं अपने स्कूल को चला गया। वहाँ मैंने मार्कशीट निकालकर अपने दोस्तों को दिखाई, फिर मैंने उसे बैग में रख दिया। कुछ देर बाद जब मैंने बैग खोला तो उसमें मार्कशीट नहीं थी। काफ़ी ढूँढने के बाद भी मार्कशीट का कोई पता न चला। घर आकर मैंने अपनी इष्ट देवी माँ शारदा से मार्कशीट मिल जाए इस आशय से देर तक प्रार्थना की, पर प्रार्थना के संबंध में किसी को कुछ नहीं बताया। लेकिन कुछ दिनों बाद ये बात मैंने अपने बड़े भाई सोनू को बता दी। दिन गुजर रहे थे एवं मेरी प्रार्थना बढ़ती जा रही थी और मुझे विश्वास था कि माँ कुछ ही करेगी, कुछ न कुछ ज़रूर करेगी। और वह हाई स्कूल की मार्कशीट कितनी मायने रखती है तो आप सभी लोग जानते हैं। और मेरा बचपना भी था कि मैंने घर में किसी को नहीं बताया। 28 नवंबर 2005 को, यानी कि 10 दिन बाद, मैं घर से जब ट्यूशन पढ़ने के लिए निकला तो कुछ दूरी पर वह मार्कशीट मैंने कूड़े के ढेर में पाई। मार्कशीट मिलने से मैं बहुत खुश हुआ और मैंने माँ शारदा को उनकी इस कृपा के लिए धन्यवाद दिया और मेरी प्रार्थना दृढ़ से दृढ़तर हो गई। भक्तों, अगर हम किसी भी चीज़ से भगवान से जोड़ते हैं, उनसे प्रार्थना करते हैं तो वो हमारी इच्छा को पूर्ण करती हैं और वे हमारे दुखों कष्टों को दूर करते हैं। देखिए भक्तों, 18 नवंबर और कहाँ 28 नवंबर, 10 दिन बाद वो मार्कशीट कूड़े के ढेर में मिली। तो ये भगवान की, देवी माँ की असीम कृपा थी और मेरी नज़र भी पड़ गई और मुझे मार्कशीट लगी, मैंने उठा के देखा तो वो मेरी ही मार्कशीट थी। तो ये सब भगवान की कृपा से अगर हम अटूट विश्वास रखते हैं ईश्वरी कृपा पर तो भगवान हमारे सब दुख हर लेते हैं। बोलिए जय श्री राम।